हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रतिमा जबलपुर से। ये पौधा तो आप सभी पहचान ही रहे होंगे दोस्तों, मनी प्लांट सबके घर में पाया जाता है। ड्राइंग रूम में, किचन में भी लोग रखते हैं और भी कई जगह अपने घरों में, बालकनी में, गार्डन में, पोर्च के नीचे इसको रख के अपने गार्डन को और अपने घर को खूबसूरत बनाते हैं। और ये शुभ भी होता है अपने घर में रखना मनी प्लांट का पौधा। लेकिन इसको हम कैसे बुशी बनाएं और इसकी पत्तियों को कैसे खूबसूरत कलर आए इसमें, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए दोस्तों। वैसे तो मार्केट में मॉस स्टिक मिलती है, आसानी से ख़रीद के ला सकते हैं हम और उसको इसमें लगा करके और उसको चढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास मॉस स्टिक नहीं है तो आप अपने घर में भी मॉस स्टिक बना सकते हैं। मैंने तो अपने घर में ही बनाया है और उसी पे इसको चढ़ाया है और आप देख रहे हैं कितना सुंदर मनी प्लांट तैयार हो गया है हमारा। दोस्तों, घर में जो नारियल की जो रस्सी होती है, या तो उसको हम किसी पाइप में लपेट करके मॉस स्टिक बना सकते हैं। अगर रस्सी नहीं है, बोरी है आपके पास में नारियल की, तो उस बोरी को भी आप किसी पाइप में लपेट दें और रस्सी से बांध दें तो भी मॉस स्टिक बन जाती है और उस पर चढ़ा दें। और अगर आपके पास बोरी भी नहीं है, आपके पास कोई पुराना पैरपोछ है नारियल का, जटे का जो होता है नारियल का, ख़राब हो गया है, उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं और मॉस स्टिक बना सकते हैं। किसी पाइप में उसको लपेट दीजिए, बांध दीजिए रस्सी से और उसको फिर गमले के बीचों बीच उस पाइप को लगा दीजिए, उसके चारों तरफ से प्लांट्स लगा दीजिए। इस पे आप पान का पौधा है, काली मिर्च का पौधा, ये भी लगा सकते हैं और उसको भी इसी तरह से चढ़ा सकते हैं। मनी प्लांट भी लगा सकते हैं। और इसमें आप सरसों की खली को भिगा करके एक लीटर पानी में एक पीस या दो पीस, छोटे वाले, वो बड़े नहीं, भिगा करके उसका स्प्रे करिए। इससे आपके जो मनी प्लांट की जो पत्तियां हैं उसमें चमक आएगी, उसका साइज़ अच्छा होगा, उसका कलर खूबसूरत होगा, आपका प्लांट बुशी होगा और देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा। और दोस्तों, इसको यदि आप जिस तरफ सूरज डूबता है, पश्चिम दिशा की साइड, उस साइड रखें कि शाम को डूबते हुए सूरज की जो हल्की सी लाइट होती है वो सिर्फ इस पौधे को मिले तो इसकी पत्तियों का कलर भी बहुत सुंदर हो जाता है। अगर आप इसको तेज़ धूप में रख देंगे तो ये पौधा उतना खूबसूरत नहीं होगा, पत्तियां सूख जाएंगी, ग्रोथ बहुत अच्छी नहीं होगी। लेकिन अगर आप पश्चिम दिशा की तरफ जहाँ पर कि सूरज डूबते सूरज की इसको लाइट मिले, वहाँ पर ये पौधा बहुत अच्छा होता है।
घना होता है और पत्तियों का कलर बहुत अच्छा आता है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, मेरे अनुभव उनको भी बताइए और अपने गार्डन का, अपने मनी प्लांट का खूब सारा ध्यान रखिए। अपने गार्डन में इसको लगाकर उसको खूबसूरत बनाइए और इसी तरीके के ट्रिक लेकर के मैं और नई नई जानकारी लेकर के आपके समक्ष आती रहूँगी, आपको अपना अनुभव बताती रहूँगी। तो दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में। अपने पौधों का खूब सारा ध्यान रखिए। Bye bye, happy gardening.